Welcome back everyone and यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं FirstSource Solutions Limited के बारे में। देखिए, अ, कंपनी के बिजनेस के बारे में हम लोग काफी बार डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। क्वार्टर टू रिजल्ट्स की अगर हम लोग बात करें तो जब वो आएगा तो हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे उसको लेकर भी। एंड यहाँ पे जो क्वार्टर वन रिजल्ट का है डिटेल वीडियो हम लोगों ने बनाया हुआ है ऑलरेडी, तो वो आई बटन में आ गया होगा, आप उससे जाकर देख सकते हैं। इन एंड आउट यहाँ पे अगर एक चीज आप समझोगे, FirstSource Solutions को आप हटाओ, यहाँ पे अगर आप कोई भी कंपनी देखोगे इस समय पे, क्योंकि मार्केट के अंदर जब एक फियर्स करेक्शन आता है तो सारे stocks are bound to, uh, have a retest in their own way. तो मुझे लगता है वही एक फैक्टर यहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक के साथ में देखने को मिल रहा है। It's nothing new as, uh, as such. And ये जो एक कॉमन, देखो लास्ट टाइम जब हमने डिस्कस किया होगा, आपको याद होगा कि मैंने यहाँ पे आपके साथ में एक डिस्कशन किया था कि ये जो स्टॉक है अभी थोड़ा सा साइडवेज हमें जाता हुआ नजर आ सकता है। एंड देखो सेम चीज ही हमें नजर आ रही है यहाँ पे, इट्स नथिंग अनयूजुअल। प्रॉब्लम कब होगा कि जब यहाँ पे 156 का जो ये लेवल हम लोग का मार्क था वो थोड़ा सा ब्रेक होता है, क्योंकि उसके नीचे कोई स्ट्रॉन्गर सपोर्ट रीजन नहीं बना है। एंड उसमें भी आपको वॉल्यूम्स देखने होंगे। अभी आपको एक चीज दिखाता हूँ, रुको, अ, जिससे आपको आइडिया मिलेगा, और उसके बाद आपको एक एक्चुअल चीज बताऊंगा जो आपको देखनी जरूरी है। यहाँ पे आप देखो जब ब्रेकआउट्स आए हैं तो वॉल्यूम्स को आप एक बार नजर डालो वॉल्यूम्स पे जिस दिन ब्रेकआउट्स आ रहे हैं, एंड ये दो, दो ब्रेकडाउन्स आए हैं, इनके पे जरा वॉल्यूम पे नजर डालो। हो क्या रहा है कि यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स जो है वो out of, out of fear जो है सेल ऑफ करते हैं यहाँ पे। तो वो मुझे लगता है इस समय पे नहीं करना है। जितनी फियर्स करेक्शन होती है इस पर्टिकुलर मार्केट टाइम में उतनी जल्दी रिकवरी भी होती है। आप लास्ट ईयर को देख लीजिए, दिवाली के अराउंड पे, अ, दिवाली से एक डेढ़ हफ्ता पहले मार्केट के अंदर थोड़ा सा डाउनफॉल था, दिवाली वाले वीक के अंदर एक रिकवरी थी, दिवाली के नेक्स्ट डे आप देखोगे एक सुपर्ब रिकवरी थी। तो मुझे लगता है यहाँ पे डरने वाली कोई बात है नहीं ऐसे। एज लॉन्ग एज, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है यहाँ पे, एज लॉन्ग एज आपकी कंपनी इस समय पे अच्छी अर्निंग्स रिपोर्ट कर रही है, उनको, अ, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती हुई नजर आएगी। जहां पे आपकी कंपनीज की प्रॉब्लम, अ, अर्निंग्स में थोड़ी सी प्रॉब्लम रही, वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम नजर आ सकती है। इसका इफेक्ट जो कंपनीज थोड़ी सी हायर वैल्यूएशन पे ट्रेड करती हैं उनमें ज्यादा होता है, जो कंपनीज एक फेयर वैल्यूएशन पे ट्रेड करती हैं उन पे थोड़ा सा कम होता है। तो मुझे लगता है आपको वो देखना चाहिए इन एंड आउट, वो इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अर्निंग्स आएंगी तो आपके स्टॉक में कोई, आपकी कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अर्निंग्स नहीं आएंगी तो आपको थोड़ा सा उसको ध्यान देना है। एंड, uh, पीएसयू को लेके काफी सारे डाउट आते हैं, उस पर हम लोग एक अलग से वीडियो बनाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अ, अगर आपने इस लेवल पे बाय किया हुआ है एक सौ बहत्तर रुपए से एक सौ छप्पन रुपए के बीच में, अभी कोई दिक्कत नहीं है। इसके नीचे निकलता है, क्लोजिंग मिलने लगती है तो वॉल्यूम्स ट्रैक करना, वॉल्यूम्स बढ़ने लगे हैं तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। ब्रेकडाउन थोड़ा स्ट्रॉन्गर नोट पे है, क्योंकि उसके बाद सपोर्ट रीजन देखो यहाँ पे है सीधा एक सौ पैंतीस रुपए पे, तो उसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अदरवाइज एज लॉन्ग एज यहाँ पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है कोई प्रॉब्लम वाली बात इतनी नजर आ नहीं रही है। डेफिनेटली क्वार्टर के जो रिजल्ट्स आएंगे वो आने वाले, अ, आने वाले होंगे जल्दी, वो देखने वाले रहने वाले हैं। वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा यहाँ पे, और टू मेक इट और ब्रेक इट वाला फैक्टर ही होगा यहाँ पे इस समय पे मार्केट टाइमिंग के हिसाब से। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you in the next one.